Hello friends, Aarohi home kitchen में आपका स्वागत है। तो आइए आज हम बनाते हैं मिक्स सब्ज़ी। तो मैंने ये सब्ज़ी काट ली है और मिक्सी के जार में प्याज, लहसुन, अदरक का पेस्ट बनाया है। सब्जियों में मैंने आलू, टमाटर, गाजर, शिमला मिर्च और अरबी, भिंडी और आपकी किचन में जितनी सारी सब्ज़ियाँ हों आप थोड़ा थोड़ा ले सकते हैं, क्योंकि ये तो अपन मिक्स सब्ज़ी बना रहे हैं तो सारी सब्ज़ियाँ मिक्स कर सकते हैं। फिर मैंने गैस पे कढ़ाई रखी है और तेल गरम किया है और उसमें सारी सब्जियों को डालकर पाँच मिनट के लिए सेका है और सब्ज़ी फ्राई हो गई हैं। इस तरह से मैंने निकाल ली हैं। और फिर मैंने इसी कढ़ाई में थोड़ा सा और तेल डाला है और फिर जीरा, तेज़पत्ता, लौंग, काली मिर्च जो थोड़े थोड़े से गरम मसाले होते हैं उनको डाला है। उनको डालने के बाद मैंने प्याज, लहसुन, अदरक का पेस्ट डाला और पेस्ट दो मिनट तक सेका। उसके बाद धनिया पाउडर, मिर्च पाउडर, हल्दी, इन सबको डाला। इनको कम से कम दो तीन मिनट के लिए लो फ्लेम पर अच्छे से सेक लिया। फिर फ्राई की हुई सब्जियों को डाल दिया और मसाले में एक मिनट तक चलाया और हमने ऊपर से कटे हुए टमाटर डाल दिए। इनको टमाटर को थोड़ा बारीक काटा है और टमाटर को बाद में इसलिए डाला है क्योंकि टमाटर पर नमक डालेंगे तो ये पानी छोड़ेंगे, जिससे कि सब्ज़ी जले नहीं और अलग से पानी नहीं डालना पड़े, इससे ही सिक जाएँगी। तो मैंने नमक डाल दिया। देखो पानी छोड़ने के बाद मैंने ढक दी है और कम से कम पाँच मिनट तक ऐसे ढक के पका ली है। और मैंने एक चम्मच गरम मसाला डाल दिया है। अब मैं ऊपर से हरी धनिया डाल दूँगी और हमारी मिक्स सब्ज़ी बन के तैयार है। तो खाइए, बहुत ही स्वादिष्ट।